नमस्कार मैं भुपंद्र पॉंडे आल इन वन चैनल में आप सब का हर्दिक स्वात करता हूँ और आज मैं आप लोगों को डॉक्टर हाइवन स्राइग बच्चन जी की कविता सुनाने जा रहा हूँ कविता का शिर्षक है पत की पहचान पुर्वचलने के बटो ही बाट की पहचान कर ले पुस्तकों में है नहीं छापी गई इनकी कहानी हाल इनका ग्यात होता है नारों की जबानी अंगिनतरा ही गए इस राह से उनका पता क्या पर गए कुछ लोग इस पर छोड़ पैरों की निशानी यह निशानी मूख होकर भी बहुत कुछ बोलती है खोले इसका अर्थपंती पंत का अनुमान कर ले पुर्वचलने के बटो ही बाट की पहचान कर ले यह बुरा है या की अच्छा व्यर्थ दिन इस पर बिताना अब असंभव छोड यह पत दूसरे पर पगबढ़ाना तू इसे अच्छा समझ यात्रा सरल इससे बनेगी सोच मत केवल तुझे ही या पड़ा मन में बिठाना हर सफल पंती यही विश्वास ले इस पर बढ़ा है तू इसी पर आज अपने चित का अवधान कर ले पुर्व चलने के बटो ही बाट की पहचान कर ले है अनिश्चित किस जगा पर सरित गिरी गहवर मिलेंगे है अनिश्चित किस जगा पर सरित गिरी गहवर मिलेंगे है अनिश्चित किस जगा पर बागवन सुन्दर मिलेंगे किस जगा यात्रा खतम हो जाएगी या भी अनिश्चित किस जगा यात्रा खतम हो जाएगी या भी अनिश्चित है अनिश्चित कब सुमन कब कंटकों के शर मिलेंगे कौन सासा छूट जाएंगे मिलेंगे कौन सासा आप अड़े कुछ भी रुकेगा तू न ऐसी आन कर ले पुर्व चलने के बटो ही बाट की पहचान कर ले कौन कहता है कि सवपनों कोन आने दे रिदय में देखते सब हैं इन्हें अपनी उमर अपने समय में और तू कर यतन भी तो मिल नहीं सकती सफलता ये उदय होते लिए कुछ धेए नैनों के निलाए में किन्तु जग के पंत पर यदी सवपन दो तो सत्य दो सव सवपन पर ही मुग्दमत हो सत्य का भी ज्यान कर ले पुर्व चलने के बटो ही बाट की पहचान कर ले स्वर्गा सवपना आता स्वर्ग का द्रिग कोर को में दित्ति आती पंक लग जाते पगों को ललकती उनमुक्त छाती रास्ते का एक काटा पाव का दिल चीर देता रास्ते का एक काटा पाव का दिल चीर देता रखत की दो बून्द गिरती एक दुनिया डूब जाती रक्त की दो बूंद गिरती एक दुनिया डूब जाती आँख में हो स्वर्ग लेकिन पाव पृत्वी पर टिके हो कंटकों की इस अनोखी सीख का सम्मान कर ले पुर्व चलने के बटो ही बाट की पहचान कर ले